Kacche Aam से आपने अचार, मुरब्बा और शरबत कई बार बनाए होंगे, लेकिन क्या आपने कभी Kacche Aam ki sabji बनाई है? नहीं बनाई है तो मेरे तरीके से बनाइए, बहुत ही टेस्टी लगती है और शादियों ब्याह में कई बार ये खास होती है। तो चलिए शुरू करते हैं इस रेसिपी को, जिसे मैंने कच्ची कैरी से बनाया है। तो सबसे पहले आपको 10 मिनट कम से कम इसे आपको पानी में डाल के छोड़ देना पड़ेगा और मैंने इसमें छोटी-छोटी कच्चे कैरी का इस्तेमाल किया है, कच्चे कच्चे आम का, ये देखिए, और आपको अच्छी तरह से कट कर लेना है। तो ये देखिए सभी को मैंने कट करके तैयार कर लिया है लंबे लंबे आकार में। उसके बाद आपको लेना है साफ पानी, तो मैंने साफ पानी लिया है, उसमें डाल दिया है आम को। और आम को डालने के बाद आपको क्या करना है, ये अच्छी तरह से ये देखिए पूरे डूब चुके हैं। उसके बाद आपको गैस में चढ़ा देने हैं और गैस में चढ़ा के इसे आपको अच्छी तरह से उबाल लेना है। अब चलिए मसाला इसका बना लेते हैं। तो मसाला में थोड़े से मैंने पानी ले लिए हैं। सबसे पहले मैंने पानी का यूज किया है क्योंकि मैंने सूखे वाले मसाले का इस्तेमाल किया है। तो हल्दी मैंने डाला आधा चम्मच और वही चम्मच से मैंने एक चम्मच भर के डाल दिया है ज़ीरा पाउडर और एक चम्मच मैंने डाल दिया है धनिया पाउडर। उसके बाद एक चम्मच मैंने भर के डाल दिया है लाल मिर्च का पाउडर, ये थोड़े से तीखे मैंने बनाए हैं। सब्जी में टेस्ट बढ़ाने के लिए एक चम्मच मैंने डाल दिया है लहसुन का पेस्ट का, इससे इसका जो टेस्ट है ना कई गुना बढ़ जाएगा। और हाँ, इसमें मैंने 4 से 5 कच्चे कैरी का इस्तेमाल किया है। आप अपने हिसाब से मात्रा घटा या बढ़ा सकते हैं। अगर आप ज़्यादा कैरी का इस्तेमाल कर रहे हैं तो आपको मसाले की मात्रा थोड़ी सी बढ़ा देनी पड़ेगी। अब चलिए आगे का भी तैयारी कर लेते हैं। तो मैंने 2 तेजपत्ते का इस्तेमाल किया है, 1 चम्मच के करीब मैंने सौंफ लिया है और आधा चम्मच से थोड़ा सा कम मेथी का दाना और 1 चम्मच मैंने काली वाली राई का इस्तेमाल किया है, 1 चम्मच मैंने कलौंजी लिए हैं और 1 चम्मच भर के मैंने लिए हैं अजवाइन और 1 चम्मच मैंने लिए हैं इसमें ज़ीरा। जी हाँ दोस्तों, इससे इसका जो टेस्ट है ना कई गुना बढ़ जाएगा। अब चलिए ये देखिए आम मैंने उबल चुके हैं। अब मैंने लिया है थोड़ा सा तेल, आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा तेल को कर सकते हैं।
मैंने इस सब्जी को बनाने के लिए सरसों तेल का इस्तेमाल किया है और अच्छी तरह से गर्म होने के बाद मैंने सभी
मसाले को डाल दिया है, ये देखिए अच्छी तरह से। और फिर क्या करना है, आपको लगातार चला चला के अच्छी तरह से भून लेना है। अब आप सोच रहे होंगे कि आम की जो सब्जी है वो तो खट्टी तो नहीं बनेगी ना, तो बिल्कुल भी नहीं खट्टी बनने वाली है। इसे मैंने बिल्कुल ही डिफरेंट तरीके से बनाया है। तो ये देखिए जितना भी खट्टापन एक्स्ट्रा है ना वो क्या हो जाएगा, ये पानी में ही छूट जाने वाले हैं। इसीलिए मैंने पानी को अलग से कहा और पानी को भी बिल्कुल ही नहीं फेंकने वाले हैं। इसमें आप चीनी मिला के इसे आप शरबत की तरह यूज कर सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगती है। और ये देखिए आप ये सब्जी भी इसको बना सकते हैं और इसकी जो पानी है आराम से आप शरबत के जैसे यूज कर सकते हैं। और ये जो सब्जी है वो बिल्कुल भी खट्टी नहीं बनेगी और चटपटी तीखी मसालेदार बनती है। तो यही एक कारण है, इसीलिए मैंने इसे अच्छी तरह से अलग से ही पानी में उबाल रखा है। और ये देखिए मसाले मेरे अच्छी तरह से भून चुके हैं, लगातार अच्छी तरह से आपको भूनना है, बहुत ही अच्छी सी महक आती है। फिर मैंने लास्ट में डाल दिया है नमक स्वाद के अनुसार। और नमक डालने के बाद आपको क्या करना है, तीखा मैंने थोड़ा सा ज़्यादा किया है तो नमक की मात्रा मैंने ज़्यादा बढ़ाई है। और फिर इसे थोड़ा सा चटपटा लुक देने के लिए, चटपटा सा टेस्ट देने के लिए मैंने डाल दिया इसमें गुड़। जी हाँ दोस्तों, ताकि ये खट्टी मीठी चटपटी, जैसे आप पम्पकिन की सब्जी बनाते हैं ना, जैसे आप कोहड़ा की सब्जी बनाते हैं, बस उसी तरह ये चटपटी बनती है, बहुत ही टेस्टी लगती है। और अभी गर्मियों का सीजन भी है तो आप इस रेसिपी को ज़रूर एक बार ट्राई कीजिए, बहुत ही टेस्टी लगती है। और इसी तरह की रेसिपी अगर आपको डिफरेंट डिफरेंट टाइप की पसंद है ना तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करते ही जाइएगा। और मैंने बहुत सारी रेसिपी डाल रखी है। तो लीजिए आम और मसाले को मैंने अच्छी तरह से भून लिया है और बिल्कुल ही हल्का सा मैंने पानी डाल दिया है। अगर आपको ज़्यादा ग्रेवी वाली सब्जी पसंद है तो आप ज़्यादा मसाले में थोड़ा सा ये क्या है पानी आप ज़्यादा मात्रा कर सकते हैं, लेकिन मुझे थोड़े से चटपटे वाले और बहुत ही कम मसाले वाली सब्ज़ी पसंद है तो मैंने कम मसाले का डाला है। और ये देखिए आम वैसे भी पहले से ही पके हुए हैं तो इसमें ज़्यादा टाइम भी नहीं लगने वाला है। आप चाहे तो इस समय आप गरम मसाले का भी फ्लेवर ऐड कर सकते हैं, लेकिन आप चाहे तो इसके बिना भी बना सकते हैं। दोनों तरीके से ये बहुत ही टेस्टी बनती है। तो ये देखिए अच्छी तरह से पक चुकी है। अब इसे आपको क्या करना है, रोटी के साथ, चावल के साथ सर्व करना है। गर्मा गर्म बहुत ही टेस्टी लगती है और इसे आप फ्रिज में रख के दो से तीन दिन आप आराम से चला भी सकते हैं। हाँ, और अगर अभी तक ये रेसिपी को आपने देख चुका है और आपको शॉर्ट देखने का मन है ना, जब बनाने का समय आया शॉर्ट देखने का मन है, तो मैं दो से तीन दिन में इसे शॉर्ट रेसिपी भी बना के डाल दूँगी। आप उसे देख के तुरंत सीख सकते हैं। तो I hope ये आइडिया आपको काफ़ी पसंद आया होगा।